Hello my dear friends, कैसे हैं आप सभी दोस्तों। This is lecture number third of chapter one, जिसका नाम है बेसिक। बेसिक के अंदर हम सेकंड कॉन्सेप्ट कर रहे थे। सेकंड कॉन्सेप्ट थोड़ा सा लंबा है, जिसमें आज हम person की डेफिनेशन सीखेंगे और असेसी की डेफिनेशन सीखने वाले हैं आज के सेशन में। तो पहले जो हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था उसको पहले रिवाइज कर लेते हैं, then we will discuss about today's lecture. Okay, तो लास्ट सेशन में हमने क्या पढ़ा था? लास्ट सेशन में हमने पढ़ा था जी charging section of income tax section 4। तो ये क्या कहता है? ये कहता है कि देखो असेसी ने, असेसी क्या होता है आज के लेक्चर हम सीख लेंगे। असेसी ने पिछले साल यानी प्रीवियस ईयर में क्या अर्न किया था उसको उसे असेसमेंट ईयर में tax देना होता है। असेसी कौन है आज हम सीखेंगे कि वो इंसान जो कि income tax के अंदर लाइबल है as per the provision of income tax act कि उसको tax देना पड़ेगा, वो असेसी होता है। और person क्या होता है वो भी हम आज के सेशन में सीखने वाले हैं as per the today's concept. Okay, इसके बाद हमने असेसमेंट ईयर की बात की थी। तो असेसमेंट ईयर में हमने क्या सीखा? असेसमेंट ईयर में हमने सीखा कि ये वो साल होता है जिसमें असेसी गवर्नमेंट को income tax पे करता है। और फिर हमने सीखा प्रीवियस ईयर क्या होता है। तो प्रीवियस ईयर वो ईयर होता है जिसमें असेसी इनकम अर्न करता है। तो जिस ईयर में इनकम अर्न की जा रही है वो प्रीवियस ईयर होता है, और जिस ईयर में गवर्नमेंट को tax दिया जा रहा है वो असेसमेंट ईयर होता है। इसके बाद हमने कुछ एक्सेप्शन सीखे थे जो कि मैंने कहा स्टडी मेट में आपके क्वेश्चंस मेंशन्ड है। तो जिसमें हमने सीखा कि प्रीवियस ईयर और असेसमेंट ईयर सेम होता है, यानी हम असेसमेंट ईयर आने का वेट नहीं करेंगे, हम प्रीवियस ईयर की इनकम पे सेम ईयर में ही tax ले लेंगे। तो इसलिए हमने कहा previous year equals to assessment year. ऐसा कब होता है? पहला हमने सीखा shipping business of non resident, क्योंकि हमको पता है वापस लौट के नहीं आएगा। प्रोविजन person living India, एक ऐसा इंसान जो कि इंडिया को छोड़ के जा रहा है और असेसिंग ऑफिसर को पता है कि ये वापस नहीं आएगा। Then हमने सीखा AOP BOA artificial judicial person, person form for a particular event और पर्पज, जिसमें हमने कहा था कि नवरात्रि हो गया, आपका गणपति विसर्जन हो गया, और बहुत सारे रीजंस के लिए पर्टिकुलर इवेंट के लिए ये ऑर्गेनाइज होते हैं, जन्माष्टमी हो गया। उसके बाद ये नहीं पता चलेगा कि कौन था, किसने किया, इसलिए हम उसी मोमेंट पे उनसे tax मांगते हैं। Person likely to transfer property to avoid tax, इसमें क्या हो रहा है कि एक person इसलिए अपनी प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर रहा है कि उसको tax ना देना पड़े या फिर वो higher slab rate of tax में ना आए। तो जिस समय प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर रहा है उसी समय हम कहेंगे भैया tax देके जाओ। उसके बाद डिसकंटिन्यू बिजनेस, कोई person अपना बिजनेस डिसकंटिन्यू कर रहा है तो हमें नहीं पता अगले साल वो मिलेगा नहीं मिलेगा, तो इसी साल हम कह रहे हैं कि भैया जो तुमने इनकम कमाई है उस पर tax दे दो। सो मेरे दोस्त, ये पिछले सेशन में जो हमने पढ़ा उसका रिवीजन हो गया, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आज जो हमारा सेशन है उसके टॉपिक को देख ले। सबसे पहले person section 2 clause 31, इसमें हम बहुत डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं, और इसके बाद हमारा अगला टॉपिक आएगा असेसी, और हमारा कॉन्सेप्ट नंबर 2 जो है ओवरऑल फिनिश हो जाएगा। अब यहाँ पे कैच की बात क्या है कि देखो मैक्सिमम आपने जब भी पढ़ा होगा, I don't know, आप मुझे खुद दिल से बताइएगा कि आपने इतना डेप्थ में कब पढ़ा होगा लेटली। देखो हम जाते एग्जाम देने और हमें टेंशन होती है कि क्या पूछेगा एग्जामिनर, भाई वो वही पूछेगा जो उसने सिलेबस बता रखा है, लेकिन आपको भी अपना लेवल हाई करना पड़ेगा, स्टैंडर्ड हाई करना पड़ेगा, अपने कॉन्सेप्ट इतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करने पड़ेंगे कि एग्जामिनर कुछ भी पूछ ले, you are ready for it. ठीक है, तो आज का लेक्चर शुरू करने से पहले दो मिनट का मोटिवेशन रखते हैं, पहले माइंड क्लियर करते हैं कि हम पढ़ क्यों रहे हैं। देखो यार, कभी भी ज़िंदगी में आपको खोजना क्या है, आप खोजते हैं कि एक अच्छी नौकरी मिल जाए, एक अच्छी डिग्री मिल जाए, एक अच्छी पर्सनैलिटी बन जाए, एक अच्छी शादी हो जाए, ठीक है, और अच्छा घर चले, बस यही। नहीं, ये कभी भी आपका वाई नहीं होता। वाई होता है why you born in this world, why you giving to this world. आपकी सोच जब तक बड़ी नहीं होगी, आपकी पावर कभी भी बड़ी नहीं होगी। एक स्पाइडरमैन मूवी है, उसका डायलॉग बहुत बड़ा फेमस हुआ कि great powers come with great responsibility, आपने सुना होगा। लेकिन मैंने इसको थोड़ा सा और डेप्थ एनालिसिस किया तो मैंने ये सीखा कि जब आप जिम्मेवारी बढ़ाते हैं, शक्तियाँ अपने आप बढ़ती हैं। जब आप रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं, आपकी शक्तियाँ अपने आप बढ़ती हैं। जब जब आप ये बोलेंगे भाई दो वक्त का खाना चाहिए, आपकी एनर्जी कभी भी मैक्सिमाइज नहीं होगी। बट व्हेन यू थिंक कि यार मैं अपने परिवार के लिए कैसे करूँ, अपनी फैमिली के लिए कैसे करूँ, आपको नए आइडिया आएंगे, पोटेंशियल बढ़ेगा, स्टेमिना बढ़ेगा और डेडिकेशन बढ़ेगा कि नहीं यार मुझे करना है अपनी फैमिली के लिए। तो दोस्तों अपनी फैमिली के नाम एक लाइक ज़रूर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। With motivation of the session we will start our income tax series. Okay, तो सबसे पहले बात करते हैं पर्सन कौन है। तो देखो पर्सन के लिए सेवन कैटेगरी बताई गई है। एक है भैया हमारा इंडिविजुअल, एक है एच यू एफ, ठीक है, इसके बाद एक है कंपनी, इसके बाद हमारे पास है फर्म, इसके बाद है E O P association of person, body of individuals, इसके बाद हमारे पास, एक सेकेंड, इसके बाद कंपनी के बाद फर्म, फर्म के बाद एसोसिएशन ऑफ पर्सन, उसके बाद बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स, देन इसके बाद हमारे पास लोकल अथॉरिटी, उसके बाद आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन। तो ये हमारे पास सेवन कैटेगरी जो है, यहाँ पे सर एट हो गया, चलो कोई बात नहीं, एट हो गया। तो एट कैटेगरी आपने लिख रखी है। कई बार ना ए ओ पी बी ओ आई को सिंगल हेडिंग में रखा जाता है, लेकिन हमारे जो स्टडी मैट लेटेस्ट वाला है उसमें अलग अलग रखा हुआ है, तो हमने भी अलग अलग रखा है क्योंकि भैया हमें एग्जामिनर के हिसाब से चलना है, फुल मार्क्स लेने, एग्जामिनर कुछ भी पूछ ले। बहुत सारे टीचर बोलता है ये तो एग्जाम में पूछता ही नहीं, पढ़ने की क्या जरूरत है। ठीक है, I accept, but knowledge knowledge होती है, नॉलेज ऑलवेज किंग होती है। अगर सिर्फ एग्जाम ओरिएंटेड ही रहेंगे कि हाँ यार बस यही पढ़ो जो एग्जाम में आ रहा है, तो आप कभी भी लेजेंड नहीं बन पाएंगे। लेजेंड बनना है तो आपको वो सब सीखना होगा। किसी भी फील्ड के एक संदीप माहेश्वरी सर बहुत अच्छी लाइन बनते हैं, अगर आपने सुनी हो उनका कभी मोटिवेशनल सेमिनार नहीं सुना तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना संदीप माहेश्वरी सर का, बहुत अच्छे मोटिवेशनल स्पीकर हैं। उन्होंने एक बहुत अच्छी लाइन बोली कि किसी भी फील्ड के बाप बनो, पैसा अपने आप तुम्हारी तरफ आएगा। तो डोंट गो कि यार पैकेज अच्छा है तो मैं उस फील्ड को सिलेक्ट करूंगा, नहीं, हर फील्ड ही अपने आप में बेस्ट फील्ड है अगर आपको उसकी पूरी नॉलेज है। तो गेट नॉलेज फर्स्ट, एग्जाम भी क्लियर होगा, रिजल्ट भी बहुत अच्छा आएगा और आपको आपका ड्रीम मिलेगा। Wish you all the best. ठीक है, चलिए तो बात करते हैं पर्सन की। तो पर्सन कौन है? तो देखिए हमारे income tax ने सेक्शन टू क्लॉज थर्टी वन में पर्सन की में सेवन कैटेगरी जो है मैं बताइए। तो यहाँ पे लॉ ने कैसे लिखा है, वैसे इसको नहीं लिखोगे एग्जाम में तो भी चलेगा, सेवन कैटेगरी आपको पता होना चाहिए। Briefly consider some of the above seven categories बोला है, लेकिन यहाँ पे एओपी और बीओआई को अलग अलग कर दिया गया है, इसलिए वो एट दिख रही है, ठीक है, वैसे वो सेवन ही है। सबसे पहले इंडिविजुअल कौन है, क्वेश्चन है जी इंडिविजुअल के बारे में बताइए, इंडिविजुअल कौन है। तो इंडिविजुअल हो गया ह्यूमन बीइंग। आप एग्जाम्पल लिखिए राम श्याम, ठीक है, इंडिविजुअल कौन है, राम श्याम। तो यहाँ पे देखो एमसीक्यू पूछते ना सर, एमसीक्यू कहाँ से आते हैं, ये देखो includes both males and females. क्या सर एक क्वेश्चन छोटा सा, सर इंडिविजुअल में मेल फीमेल दोनों आता है? हाँ। आ, आपको पता नहीं होगा, जब आप income tax रिटर्न फाइल करते हैं तो भी जो आपका पैन बनता है उसमें भी ऑप्शन होता है कि मेल है फीमेल है क्या है, आप जेंडर बताइए। तो पर्सन में सबसे पहले इंडिविजुअल का रखा गया और इसमें मेल फीमेल दोनों आते हैं। सर ये कहने वाली बात है, बिल्कुल कहने वाली बात नहीं, सबको पता है, लेकिन फिर भी आपका एग्जामिनर आपके लिए क्लेरिफाई कर रहा है, काइंडली डोंट बी कंफ्यूज। अगर हमने एमसीक्यू में पूछ लिया तो मत बोलना कि टीचर ने पढ़ाया नहीं था, ठीक है। It also include a minor. Sir इसमें माइनर भी आता है? हाँ, जब एक ना आपके income tax में चैप्टर है क्लबिंग, उसमें आप सीखेंगे कि अगर एक बच्चा डांस इंडिया डांस, ठीक है, या फिर अच्छा क्रिकेट खेलता है, या फिर कोई भी उसके अंदर का टैलेंट है, स्किल है, उसकी वजह से वो पैसा कमा रहे हैं, तो उसको भी रिटर्न फाइल करनी पड़ती है। हाँ, उसके भी आप में गार्जियन करते हैं, इट्स ओके, बट रिटर्न उसे भी फाइल करनी पड़ती है income tax की, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि माइनर भी इसमें शामिल है, अगर एक अनसाउंड माइंड है वो भी इसके अंदर शामिल है। सर ये तो हमने कभी हमारे टीचर ने पढ़ाई नहीं, अगर ये भाई अगर स्टडी मैट पढ़ोगे तो बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा, तो इसलिए कहता हूँ कि बेस्ट तरीके से पढ़ो। अब आप मुझे पहली बात बताओ, पर्सन की डेफिनेशन में कभी आपने ये पॉइंट पढ़े थे कि मेल फीमेल होता है? सर हमने तो कॉमन सेंस से सीखा था, कॉमन सेंस नहीं, स्टडी मैट के द्वारा पढ़ा नहीं पढ़ा ना, जाके स्टडी मैट देखिएगा, इस नोट्स के बाद आपका स्टडी मैट में बात लिखी हुई है। और अगर आप रिपीटर्स हैं, पहली बार income tax पढ़ रहे हैं, तब तो बहुत अच्छी बात है। रिपीटर्स है तो सोचिएगा कि लास्ट अटेम्प्ट में income tax क्लियर नहीं क्लियर हुआ, क्या आपने ये बारीकी से पढ़ा था? क्या पर्सन के अंदर माइनर आता है? खुद बताइए। सर इंडिविजुअल में माइनर आता है, अनसाउंड माइंड भी आता है। सर अनसाउंड माइंड क्यों? मान लीजिए कोई बच्चा है, बहुत अच्छा था पढ़ने में, उसका दिल टूट गया, ब्रेकअप हो गया, एग्जाम्पल ले रहा हूँ, या फिर कोई भी लॉस हो गया, या फिर कोई भी दिक्कत आ गई, उसकी वजह से वो अनसाउंड आ गया, लेकिन उसके पास पहले ही कुछ असेट्स थी जिसकी वजह से आज भी उसको रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, तो क्या वो income tax रिटर्न फाइल नहीं करेगा क्योंकि वो पागल है? एग्जाम्पल ले रहा हूँ। नहीं सर, रिटर्न तो फाइल करनी पड़ेगी। समझ रहे हैं आप मेरी बात? रिटर्न, फाइलिंग ऑफ रिटर्न आपके income tax में एक चैप्टर है, वहाँ पे हम डिटेल में पढ़ेंगे। बस कुछ हिंट दे रहा हूँ मैं आपको ताकि आपके दिमाग में खुले मैं कहना क्या चाहता हूँ। But the assessment in such case may be made in the guardian और manager of a minor और lunatic who is entitled to receive his income. वो कह रहे हैं कि चलो ठीक है, बच्चे के केस में गार्जियन या मैनेजर हो गया, अनसाउंड माइंड के केस में जो उसकी इनकम रिसीव कर रहा है और जो उसका केयर टेकर है, जो उसको ध्यान दे रहा है, जो उसका खर्चा वगैरह कहाँ क्या कर रहा है नहीं कर रहा है देख रहा है, वो इसके यहाँ पर रिटर्न फाइल करेगा।
ठीक है, अगर कोई डिसीज पर्सन है, ठीक है, assessment would be made on the legal representative. अगर कोई बंदा मर गया है तो उसके बिहाफ पे उसकी इनकम किसको मिल रही है, वो बंदा इसके बिहाफ पे रिटर्न फाइल करेगा। ठीक है, तो ये चीज़ छोटी सी बताई जा रही है नॉलेज के लिए। मेरे को लगता है ये वाला पॉइंट आपने कहीं ना कहीं तो पढ़ा होगा, लेकिन income tax में पढ़ा है क्या, इसी चैप्टर में पढ़ा है क्या, ये मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में बताना, दिल से बताना कि क्या आपको आता था। आता था तो बोला ये सर आता था, हमने पढ़ रखा है, हमारे टीचर ने पढ़ा है, उस टीचर का नाम जरूर लिखना आपने पढ़ा है। और नहीं आता था तो बताना, उस तब टीचर का नाम मत लेना, तो बोला सर इस वजह से फेल हो गया क्योंकि हमें नहीं आता था। सीखो यार, अपनी गलतियाँ एक्सेप्ट करो और इतना बेहतरीन तरह से पढ़ो कि आने वाले समय में कोई दिक्कत ना हो कि भैया इस वजह से नहीं हो पाया। Now H U F, sir H U F में देखो, मैं आपको सिंपली ये जो tax है ना, ये आपके लिए, आप पढ़ना, मैं आपको नॉलेज देता हूँ, नॉलेज आ गई ना तो रीडिंग अपने आप हो जाएगी। एच यू एफ क्या होता है, जैसे मैंने एच यू एफ को सबसे पहले फंडामेंटली कैसे क्लियर किया ना, जब मैं छोटा था एक जगह पे रहता था, वहाँ पे हमारे घर के पीछे एक घर था जहाँ पे वो किराना शॉप चलाते थे, शैम्पू, आटा, तेल, साबुन, सब ये सब बिकते थे, एच यू एफ। ठीक है, अब वहाँ पे उनके पापा भी कभी बैठते थे, कभी उनका बड़ा भाई बैठता था, कभी मम्मी बैठती थी, पूरा घर ऑर्गेनाइज होकर ऐसे ही चल रहा है। फिर दोनों लड़कों की शादी हो गई, फिर उनकी वाइफ भी बैठने लग गई, फिर उनके बच्चे बड़े हो गए, वो भी बैठने लग गए। H U F family business, Hindu undivided family, मतलब पूरी फैमिली एक साथ जुड़ी हुई है और मिलके कोई काम कर रही है, एच यू एफ। सर जैसे आपके कई बार, जैसे अगर आप, आपने बीकानेर अग्रवाल का नाम सुना होगा, लेकिन कई बार क्या होता है, कई बार ऐसी भी मिठाई की शॉप होती है जो फैमिली बिजनेस होती है, भाई भी काम कर रहा है, पापा भी काम कर रहे हैं, मम्मी भी काम कर रही है, कई जगह बहुएं भी काम करती है, मिलके और नहीं काम करते हैं, एच यू एफ। ठीक है, तो देखो क्या लैंग्वेज लिखी है, ठीक है, Hindu undivided family has not been defined under the income tax act. Oh my god, income tax में डिफाइन ही नहीं है। क्या मैं एमसीक्यू पूछ लूं, क्या H U F is defined in the income tax act? आप बोलेंगे नहीं सर, नहीं डिफाइन है। The expression is however defined under the Hindu law as a family which consist of all males lineally descendant from a common ancestors including their wives and daughters. मतलब दादा, दादा के दो बच्चे यानी मैं और मेरा भाई, हमारी वाइफ, उनके बच्चे, एच यू एफ ब्रांच। ठीक है, इस तरीके से सोचो। Now a daughter of a coparcener by birth shall become a coparcener in his her own right in a same manner as the son. वो कहता है कि मान लो किसी भाई की दीदी है, ठीक है, भाई की दीदी यानी <laughs> घर में बेटा और बेटी दोनों है, तो बेटी का भी बेटे के समान, मतलब लड़के के समान समान अधिकार आता है प्रॉपर्टी के अंदर। वैसा ऐसा बहुत कम ही देखा जाता है कि वो बेटी अपना हक मांगने आए पापा की डेथ के बाद। अगर उसकी शादी प्रॉपर हो गई है, वो खुशहाल है, तो वो नहीं आती जनरली, तो मैंने यही देखा है। लेकिन कभी कभी इमरजेंसी आती है तो बोलती है कि नहीं हमें भी चाहिए। ये तब होता है जब पापा की संपत्ति अपार हो, यानी they have lots of assets and wealth, तो ऐसे केस में ऐसा देखा जाता है। अच्छा, अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक लाइन लिखी गई है, Jain undivided family and Sikh undivided family would also be assessed as H U F. यार देखो, तुम पेपर की तैयारी कर रहे हो, मुझे सच सच बोलना, कर रहे हो कि नहीं? क्या ये वाला पॉइंट तुम्हारे टीचर ने पढ़ाया था? कितनी फीस दी थी तुमने? सात हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार। क्या ये वाला पॉइंट तुमने पढ़ा था?
मुझे नहीं लगता, सॉरी। एक बार कमेंट जो के लिखना कि सर हमने लास्ट टाइम क्लास टीचर का नाम मत लिखना, मुझे टीचर की बेइज्जती नहीं चाहिए। तुम्हारी गलती है कि अगर टीचर ने पढ़ा दिया तो भी स्टडी मैट क्यों नहीं दिखा। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ गया क्या करोगे तुम? ए बी सी डी, फिर बोलोगे सर मार्क्स नहीं आए। प्लीज़ इस बार कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए, मुझे इस बार आपके पेरेंट्स के चेहरे पे प्राउड चाहिए। मैं चाहता तो इसी लेक्चर को रिकॉर्ड करके अपने ऐप में दे दूंगा, बच्चे पाँच हज़ार, दो हज़ार, चार हज़ार के ऑफर में बाई करेंगे। लेकिन हर चीज़ पैसे के लिए नहीं होती, कुछ चीज़ दुआओं के लिए होती है। इसलिए कहता हूँ वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, दोस्तों में फॉरवर्ड करो और बोल भाई एक मार्केट में दिल से पढ़ाने वाला टीचर आया है जो पैसों के लिए नहीं दुआओं के लिए काम करता है, डू इट, ठीक है। उसके बाद ये वाला पॉइंट मार्क कर लेना कि जैन अनडिवाइडेड जो फैमिली है और सिख अनडिवाइडेड फैमिली जो है ये एज अ एच यू एफ ही काउंट की जाती है। देखो लेकिन हिंदू लॉ को दो तरीके से ट्रीट किया जाता है, एक है दया भाग और एक है मिताक्षरा स्कूल। देखो दया भाग, देखो मैंने इसको कैसे याद रखा, मैं अपना टेक्निक सिखाता हूँ। दया मतलब होता है इमोशन, भाग मतलब चली गई, जहां पे इमोशंस नहीं है वो है दया भाग। देखा एक, एक टेक्निक याद रखो, कभी भी अगर एग्जाम में पूछ लिया ना what do you mean by दया भाग, वैसे क्या पूछा गया है, देखो पूछा तो नहीं गया है, जो पूछा गया होगा वो क्वेश्चन में ऑलरेडी नोट्स में रखूंगा। जैसे एसएससी की डेफिनेशन पढ़ोगे ना, ये एग्जाम में पूछी गई है, हु इज एन एसएससी, आपकी स्टडी मैट का क्वेश्चन है। लेकिन जो नहीं पढ़ी पूछी गई है वो भी मुझे आनी चाहिए, क्यों? क्योंकि I am preparing for hundred percent. कुछ भी पूछ ले, अगर आपका सिलेबस साठ मार्क्स का है, हंड्रेड मार्क्स का है, जितने का भी मेरे को आना चाहिए भाई, ठीक है। तो ये क्या बोलते हैं, दया भाग कैसे याद रखोगे? दया यानी इमोशंस, भाग मतलब चले गए, जहां पे इमोशंस नहीं है। यहां पे आप पढ़ोगे ना कंटेक्स्ट तो आपको पढ़ने में आएगा यार इनमें भावनाएं नहीं है, इमोशंस नहीं है। मिताक्षरा यानी मिलके रहने वाले, मिताक्षरा यानी ऐसे लोग जो मिलके रहते हैं, जिनमें भावनाएं हैं। तो आप यहां पे लिखेंगे इमोशंस वाली बात होगी या इमोशंस वाली बात नहीं होगी। सर क्या ये इस तरीके से रखा गया था? नहीं, ये इस तरीके से नहीं रखा गया था। कई बार चीज़ें याद रखने के लिए उसको कनेक्ट करना पड़ता है, तो I am just connecting the topics, then you can recall it easily, ठीक है। देखो दया भाग यानी कहां पे कहा जा रहा है कि इमोशंस थोड़े से पत्थर दिल वाले हैं। मैं ये नहीं कहूंगा कि वो लोग अच्छे नहीं है, वो अच्छे हैं। आई जस्ट ट्राइंग टू ये कॉन्सेप्ट कैसे याद रहे आपको। अगर ये टेक्निक अच्छी लगी हो कमेंट बॉक्स में जाके लिखना थैंक्स सर, बहुत हार्डवर्क लिखता है और आई थिंक आपको ये हार्डवर्क दिख रहा होगा। और ये क्या है सर, इन दोनों को जगह को छोड़ दो तो पूरे इंडिया में यही आया है। यहाँ पे लिखा है दया भाग यानी इमोशंस थोड़े पत्थर दिल वाले, नोबडी एक्वायर द राइट कि आपको अधिकार नहीं मिलेगा, share in the property, property के अंदर बाय बर्थ जन्म से, as long as the head of the family is living. ये कह रहा है कि अगर तुम्हारे पापा जिंदा हैं तो जब तक तुम्हारे पापा मर नहीं जाते तुम उसके वारिस नहीं बनोगे। यानी जैसे होता है ना, लेट सपोज मेरा बेटा है, बाय बर्थ मेरी जो भी चीज़ें उसको मिलेंगी। रेस्ट ऑफ इंडिया में यही होता है, लेकिन वेस्ट बंगाल और आसाम में कहा जाता है कि पापा के जाने के बाद ही तुम उसके मालिक बनोगे, तब तक जब तक पापा जिंदा है तुम्हारा उसमें कोई राइट अभी नहीं है। ये कहता है on requires the right to the family property by his birth, कि जैसे ही जन्म लिया आपका उसमें राइट बन जाता है, ठीक है। और कब मिलेगा? Only on death of the father, पापा के मरने के बाद। और यहाँ पे क्या, every child born in family acquire a right share in the family property. क्या ये बहुत टफ लगा आपको? सच बोलना। नहीं सर टफ नहीं है, ईजी है। गुड, अपने लिए तालियाँ बजाओ अगर ईजी लगा, और अगर टफ लगा तो कोई बात नहीं। अच्छा ये नोट सर कैसे मिलेंगे? इसके लिए जो लेक्चर नंबर वन है उसकी स्टार्टिंग की सेवन मिनट में मैंने सब कुछ बता दिया है, आप वो जाके देख लेना, मैं अपनी रिथम नहीं खराब करूंगा हर लेक्चर में, ठीक है, ओके। इसके बाद सर कंपनी, कंपनी के बारे में हम धीरे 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 ओवर द income tax सीखेंगे, अभी थोड़ा सा बेसिक सीख लेते हैं, ठीक है। कंपनी में देखो टाइप्स ऑफ कंपनी आपको देखनी है, एक है इंडियन कंपनी, एक है फॉरेन कंपनी। इंडियन कंपनी कौन सी कंपनी है? कहता है कि आ, सर सेक्शन याद रखने, नहीं कट कर दो, मैंने आपको 231 पढ़ाया person, that's it. Charging section section 4, बस ज़्यादा टेंशन नहीं देने का बाबा, रिलैक्स। जो सेक्शन जहां याद कराना है मैं मेहनत करूंगा। कहते हैं टू कंडीशंस है इंडियन कंपनी होने के लिए, दो कंडीशंस है। Company should have been formed and registered under the company act 1956। Sir section 2 clause 20 of companies act 2013, ये कंपनी एक्ट का सेक्शन है, ये वाला, ये कहाँ का है सर? कंपनी एक्ट का। ये बोलता है a company is a company which is registered under this act और एनी प्रीवियस लॉ, ये कंपनी एक्ट ने बोल रखा है। तो ये उसी डेफिनेशन को थोड़ा सा यहाँ पे उठा के रखा जा रहा है कि अगर कोई कंपनी रजिस्टर्ड एंड फॉर्म है 1956, वैसे यहाँ 2013 होना चाहिए था आप, ठीक है, 2013 भी इसी में आता है, आप जो पढ़ रहे हैं नाइन टू थाउजेंड थर्टीन है, तो अगर वो उसमें रजिस्टर्ड है तो उसे हम इंडियन कंपनी मानते हैं। एंड और रजिस्टर्ड ऑफिस और the principal office of the company should be in India. अगर आपका रजिस्टर्ड ऑफिस या फिर प्रिंसिपल ऑफिस अगर इंडिया में है तो उसे भी हम इंडियन कंपनी मानते हैं। तो फॉरेन कंपनी कौन सी है? Foreign company means a company which is not a domestic company, जो कि डोमेस्टिक कंपनी नहीं है, यानी ये दो कंपनी अगर आप नहीं हो तो आप फॉरेन कंपनी माने जाओगे। Classes of company, foreign company मतलब a company which is not a domestic company, और डोमेस्टिक कंपनी कौन सी? इंडियन कंपनी आपकी डोमेस्टिक कंपनी है। दूसरा, company which has made arrangement for declaring and paying dividend within India out of the income chargeable to tax in India, ठीक है, तो ये हम डोमेस्टिक कंपनी मानते हैं, ठीक है। ये छोटा सा कॉन्सेप्ट हो गया कंपनी के ऊपर। इसके बाद है फर्म। फर्म में क्या है? फर्म में as defined under the partnership act, firm वो है जो पार्टनरशिप एक्ट में बताई गई है। पार्टनरशिप एक्ट में क्या बताया गया है? पार्टनरशिप एक्ट पढ़ा है क्या आपने? बीकॉम में पढ़ा होगा, एमकॉम में पढ़ा होगा, या फिर सीए का जो फाउंडेशन है उसमें लॉ पढ़ा होगा। नहीं पढ़ा क्या? मैं बताता हूँ। जब दो या दो से अधिक लोग एक साथ जुड़ते हैं ताकि वो पैसा कमा सके, तो उसको हम बोलते हैं पार्टनरशिप। अभी भी याद नहीं आया, अब मैं नहीं सिखाऊंगा, इतना ही बता सकता था, ठीक। उसके बाद एलएलपी भी फर्म में काउंट होती है, ये आपका एमसीक्यू बन सकता है। Does LLP is an firm under the definition of person, section 2 clause 31, यही था ना, 2 क्लॉज 31, हाँ सही सर, एकदम सही पकड़े हो, बिल्कुल। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा गया है, अ माइनर एडमिटेड, एक माइनर भी एडमिट किया जाता है, benefits of an existing partnership would also be treated as partner. ये वाला पॉइंट तो आपने पढ़ा होगा, टीचर ने पढ़ाया भी होगा, हाँ अभी income tax के दौरान नहीं पढ़ा होगा, लेकिन किसी लॉ में जरूर बताया होगा कि एक minor as a profit, loss के लिए नहीं, लॉस के लिए नहीं, क्लास इलेवंथ में ही पार्टनरशिप है, ट्वेल्थ में ही पार्टनरशिप है, आपने पढ़ा होगा कि लॉस के लिए एक माइनर पार्टनर नहीं बन सकता, लेकिन for the purpose of profit a minor can be a partner. Okay, लिखा है partnership is the relation between persons who agree to share the profit of business carried on by all और any of them acting for all. इसका मतलब क्या होता है, जरूरी नहीं है कि जितने भी पार्टनर है सारे ही एक्टिव हों और सारे मिलके काम करें। अगर सारे मिलके काम कर रहे हैं तो भी ठीक है, अगर कोई एक काम कर रहा है सबके लिए वो भी ठीक है। Okay, the person who have entered into the partnership with another are called individually partners and collectively a firm. जब वो अलग-अलग हम बात करते हैं तो वो पार्टनर कहलाते हैं, एक साथ सबकी बात करते हैं तो वो फर्म कहलाती है। ठीक है, तो सर क्या इसका सेक्शन याद रखना है? नहीं, नहीं याद रखना। सेक्शन जहां याद रखना है मैं बार बार रिपीट करूंगा, आपको याद हो जाएंगे। नाउ ईओपी बीओआई, ये बहुत प्यारा सा कॉन्सेप्ट है। देखो पर्सन की मैंने आपको डेफिनेशन बताई, कितनी बताई, 7 कैटेगरी बोली है। ईओपी बीओआई एक ही में मैंने अलग अलग लिखा है इसलिए 8 हो रही है। ठीक है, तो मैंने 8 कैटेगरी बताई। एसोसिएशन ऑफ पर्सन, पर्सन यानी 8 कैटेगरी, यानी जब वो 8 लोग मिलके कोई काम करने जा रहे हैं एक साथ तो उसको बोलते हैं एसोसिएशन ऑफ पर्सन। और बॉडी ऑफ इंडिविजुअल मतलब इसमें फर्म आएगी क्या? नहीं। क्या कंपनी आएगी क्या? नहीं। इसमें कौन आएंगे? इसमें राम श्याम मोहन, यानी मेल और फीमेल्स। माइनर आ सकता है, हाँ, प्रॉफिट पर्पस के लिए गार्जियन उसके बिहाफ पे होगा। क्या एक ऐसा पर्सन आता है असाइनमेंट? हाँ, उसका जो केयर टेकर होगा वो आएगा। डिसीज पर्सन में रिप्रेजेंटेटिव आएगा। बट इंडिविजुअल, जो हमने पॉइंट नंबर 1 पढ़ा of this lecture, individual, body of individual का मतलब क्या है कि जहां पे सिर्फ इंडिविजुअल, राम श्याम मोहन, जब ये सब मिलके कोई काम करने जा रहे हैं तो बॉडी ऑफ इंडिविजुअल कहते हैं। और वही, अ, एसोसिएशन ऑफ पर्सन यानी 8 कैटेगरी में कोई भी, राम फर्म के साथ, राम कंपनी के साथ, कंपनी राम और फर्म, और अभी भी नाम आएगा, क्या आएगा? आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन और लोकल अथॉरिटी। ये लोग भी मिलके अगर कोई काम करते हैं तो इसे बोलते हैं एसोसिएशन ऑफ पर्सन। लेकिन बॉडी ऑफ इंडिविजुअल में क्या है, इंडिविजुअल वाला कॉन्सेप्ट कहता है कि बस इसमें राम श्याम मोहन जैसे लोग ही आएंगे, इसमें firm, company, local authority, artificial judicial person नहीं आते। Okay, difference between AOP BOI क्या है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अच्छा सच से बताना, तुम्हारे टीचर ने पढ़ाया था? चलो कोई बात नहीं, इस बार अच्छे से पढ़ना और फुल मार्क्स लेके आना, और दिल से थैंक्स जरूर बोलना। In case of BOI only individuals can be the member, individuals जो है वो मेंबर बन सकते हैं। Whereas in case of AOP any person can be a member. It is like company, firm, it is. Sir यही तो आप समझा रहे थे, हाँ वही तो इंग्लिश में लिखा है। In case of AOP members voluntary come together with a common will for a common intention purpose, whereas in case of BOI such common will may or may not be present. अब एक चीज उसने और बोली, और समझते हैं कि एओपी में यहां पे member of AOP but not of BOI, firm और कंपनी जो है वो मेंबर बन सकती है एओपी के, बॉडी ऑफ इंडिविजुअल में नहीं बन सकती, ठीक है, ओके। नाउ एक बात, अब इनकी डेफिनेशन लिखिए, ये आप पढ़ लोगे, डेफिनेशन आप पढ़ लोगे, इतना नहीं है, जो डिफरेंस था वो आपको समझ में आना चाहिए था, अब आप पढ़ लोगे, ठीक है, ओके। नाउ लोकल अथॉरिटी और artificial judicial person. Local authority जैसे म्युनिसिपल कमेटी है, डिस्ट्रिक्ट बोर्ड है, पार्ट ऑफ कमिश्नर्स है, या other authority legal entitled to interested by the government, जो कि गवर्नमेंट द्वारा बनाई गई है कंट्रोल और मैनेजमेंट के लिए म्युनिसिपल और लोकल फंड को, तो उसको हम लोकल अथॉरिटी कहते हैं। जैसे आपका हाउस tax कटता होगा, म्युनिसिपल पार्टी के लोग लेते हैं। अभी स्वच्छ भारत अभियान चल रहा है जिसमें आपके घरों के बाहर एक वैन आती है, गाड़ी आती है, छोटा सा ट्रक, जिसमें आप अपना कूड़ा डालते हैं, डस्टबिन का जो भी मटेरियल होता है उसमें वेस्ट करते हैं, ठीक है, वेस्टेज को डिस्पोज करते हैं उसके थ्रू, तो वो लोकल अथॉरिटी करती है, ठीक है, तो उसके लिए लोकल अथॉरिटी है। फिर नेक्स्ट है आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन। इसमें आप सबसे अच्छा एग्जांपल ले सकते हैं मंदिर, मस्जिद, ठीक है, गुरुद्वारा, मतलब जिसे आप बोलते हैं कि भग, सर भगवान के बारे में बात कर रहे हैं क्या, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। अभी एक रिलेटिव है, नाम नहीं लूंगा उनका, सॉरी, यूट्यूब है, आ, वो बनारस में एक बहुत बड़े मंदिर के ना बहुत बड़े टॉप लेवल पे है। मेरे उनके बच्चों से बात होती है, उन्होंने मुझे कहा कि पापा जो है ना बहुत अच्छी इनका मन करते हैं। मैंने कहा अच्छा, तो मैंने पूछा वो पूजा पाठ कैसे? कहते हैं सर वो पूजा पाठ नहीं कराते, उनके अंदर में पंडित हैं जो पूजा पाठ करवाते हैं। उनका काम खाली डिसीजन मेकिंग का होता है, ये चीज़ होनी चाहिए, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, ये चीज़ ऐसे होनी चाहिए, ये चीज़ ऐसे होनी चाहिए। मैंने कहा ओके ग्रेट। अच्छा मे बी ये एग्जाम्पल हाइपोथिकेशन हो सकती है, मेरे दिमाग की एक उपज हो सकती है, तो कृपया सीरियस ना लें, जस्ट अंडरस्टैंड। तो मैं मंदिर का एग्जाम्पल ले रहा हूँ बस, ठीक है, मस्जिद और गुरुद्वारे का नहीं लूँगा, जो मेरे को पता है मैं बस वो बोल रहा हूँ। अब मंदिरों में क्या होता है, लोग बहुत बड़ी बड़ी भेंटें चढ़ाते हैं। लेट सपोज मैंने कहा जी ऑल इंडिया रैंक आ गई ना, तो मैं बनारस में हनुमान मंदिर है एग्जाम्पल लिया, मैं ना भगवान हनुमान को सोने का एक गदा चढ़ाऊंगा, एग्जाम्पल ले रहा हूँ, जस्ट एग्जाम्पल, ठीक है। कृपया यूट्यूब पे देखने वाले सभी विद्यार्थीगण और अन्य लोग ये समझे कि एक एग्जाम्पल है प्लीज़, ठीक है। तो अब मान लीजिए वो सोने का गदा लेट सपोज 25 लैक्स का था, मैं जो मैंने बना के दिया। तो ऐसे ही बहुत सारे लोग होते हैं जो भगवान के भक्त होते हैं, मस्जिद जाते हैं, गुरुद्वारा जाते हैं, तो वो लोग भी भगवान को कुछ ना कुछ चढ़ाते रहते हैं, तो they have lots of income.
तो वो खर्चा कहाँ जा रहा है, वो पैसा कहाँ जा रहा है। कई बार तो मंदिरों में सौ सौ लोग बस इसलिए होते हैं कि ताकि वो चिल्लड़ों को गिन सके कि आज कितना कलेक्शन हुआ भगवान के नाम पे। Collection in the sense how much the money received by God as a gift, okay. तो उसको फिर पैसे को रखा जाता है। मैं ये नहीं कह रहा वो पर्सनल यूज करते हैं, लेकिन उस पैसे का अकाउंटेंट भी तो होना चाहिए। पैसा कितना आया, कहाँ गया, किस पर्पस के लिए हुआ। कहीं कोई ऐसा पुजारी या कोई ऐसा इंसान तो नहीं जो चोरी कर रहा है, एग्जाम्पल ले रहा हूँ बस। तो वो सही पर्पस के लिए ही अगर यूज़ हो रहा है तो वो गलत नहीं है। जैसे मंदिर के लिए और ज़मीन ले ली, और अच्छी मंदिर, अ, मूर्तियाँ लग गई, टाइल्स लग गए, और अच्छा डेकोरेशन हो गया, तो वो गुड है। लेकिन कोई पर्सन इंसान उसको अपना पर्सनली अर्न कर रहा है, पर्सनल अपने पर्पस के लिए यूज़ कर रहा है, तो गलत है। आप समझ रहे हैं मेरी बात? तो आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन भी एज अ पर्सन के कैटेगरी में आता है। तो हमने कितने डेफिनेशन सीख ली मेरे दोस्त? हमने सीखा पर्सन में इंडिविजुअल, राम श्याम मोहन, ठीक है, एच यू एफ यानी फैमिली मेंबर जब एक साथ होते हैं। इसमें हमने दो कॉन्सेप्ट सीखे, दया भाग और मिताक्षरा। दया भाग वाला कॉन्सेप्ट क्या बोलता है कि जहाँ पे बाय बर्थ आपको राइट नहीं मिलेगा। मिताक्षरा कहता है कि आपको यहाँ बाय बर्थ राइट मिलेगा। इसके बाद हमने कंपनी में सीखा, कंपनी इंडियन कंपनी होती है, फॉरेन कंपनी। इंडियन कंपनी जो फॉर्म और इनकॉर्पोरेट हुई 1956 और 2013, और जिसका प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस या फिर इन्होंने एक वर्ड और बोला रजिस्टर्ड ऑफिस अगर इंडिया में है तो भी हम उसे इंडियन कंपनी मानते हैं। Rest of the company are known as foreign company. Firm कौन है सर? जहाँ पे एक या दो से ज़्यादा लोग एक एक कलेक्टिव पर्पस के लिए आए हैं कि भैया पैसा कमाना है, तो उसे हम फर्म कहते हैं। इसमें यह भी हो सकता है कि एक पर्सन सबके बिहाफ पे काम कर रहा हो या फिर सब मिलके भी काम कर रहे हो, तो ये भी इसमें आते हैं, लेकिन income tax act में डिफाइन नहीं है, ठीक है। जैसा पार्टनरशिप एक्ट में डिफाइन है वही डेफिनेशन यहाँ पे ली गई है। और एक माइनर जो है यहाँ पे as a profit sharing partner हो सकता है, एलएलपी भी फर्म के अंदर आती है। Association person, body of individual, यहाँ पे हमने सीखा एसोसिएशन ऑफ पर्सन, पर्सन यानी any combination of persons are association of person if they working together to for any particular purpose और कैरी ऑन एनी बिजनेस। और बॉडी ऑफ इंडिविजुअल में क्या है, ये सारे लोग होंगे लेकिन सिर्फ इंडिविजुअल ही होंगे, राम श्याम मोहन सोहन, इसमें फर्म और कंपनीज नहीं आती ना। उसके बाद लोकल अथॉरिटी, लोकल अथॉरिटी में हमने म्युनिसिपैलिटी का एग्जांपल लिया और आर्टिफिशियल जुडिशियल में हमने मंदिर का एग्जांपल लिया, ठीक है। तो हमारी पर्सन की डेफिनेशन कंप्लीट हो गई। अब जरा लास्ट लेक्चर को कनेक्ट करते हैं। हमने पढ़ा section charging section. Section charging section क्या कहता है कि एक असेसी को, सर असेसी क्या होना है, अब असेसी हम देखने वाले हैं। अगर वो प्रीवियस ईयर में इनकम अर्न कर रहा है तो असेसमेंट ईयर में उसको tax देना पड़ेगा। तो हमने पर्सन सीख लिया, पर्सन का सीख लिया। अब पर्सन क्यों सीखा? क्योंकि हमें असेसी सीखना है। तो असेसी और पर्सन में डिफरेंस क्या होता है पहले तो ये समझो। असेसी वो है, ध्यान सुनेगा, असेसी वो है जो लाइबल है गवर्नमेंट को tax पे करने के लिए, गवर्नमेंट के tax के रूल्स को फॉलो करने के लिए। बट पर्सन जरूरी नहीं है कि हर मंदिर पे ढाई लाख से ज़्यादा, पाँच लाख से ज़्यादा इनकम अर्न होती हो। कई जगह लोग एक एक दो दो रुपए डालते, छोटे छोटे मंदिर होते हैं, साल का मुश्किल से चालीस पचास हज़ार रुपये होता है, तो उनको income tax फॉलो करने की जरूरत नहीं है। ये समझिए, जिसे income tax फॉलो करना पड़ेगा रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे। अब A O P B O I, R मैंने एग्जांपल लिया कि लेट सपोज गणपति बप्पा मोरिया, दो जगह गणपति जी का समारोह हुआ, एक जगह इनकम आई फाइव टू टेन लाख। मैं ये नहीं कह रहा हूँ उन्होंने गलत यूज़ किया, मैंने कहा आए इतने पैसे कलेक्ट हुए, अब वो कहाँ यूज़ करेंगे वो बताना पड़ेगा। और दूसरा एक जगह आया सिर्फ पाँच सौ रुपये, क्या उसके लिए मांगेंगे आप रूल्स? नहीं। क्या उनसे कहेंगे income tax फॉलो करो? नहीं। इसलिए आपको ये समझना पड़ेगा असेसी और पर्सन अलग अलग होते हैं। Person may be in seven और eight category what we read earlier before this concept, but assessee आप तभी हैं जब income tax के रूल आपके ऊपर अप्लाई होंगे। जैसे देखो, मैं आपको सबसे पहले लास्ट लाइन पढ़ाता हूं। Every person who is deemed to be an assessee in default under any provision of income tax act, यानी आप असेसी कहलाएंगे अगर आपने कोई डिफॉल्ट किया। डिफॉल्ट जैसे आपने टीडीएस डिडक्ट नहीं किया तो भी है, TDS deduct but not paid, deduct but not paid, paid to government, तो इस केस में भी आप असेसी ही है। सर टीडीएस क्या होता है ये हम लेटर ऑन सीखेंगे, अभी हमें कॉन्सेप्ट सीखना है उस पर ध्यान देते हैं। Every person is deemed to be assessee under any provision of this act, अगर किसी इस एक्ट में किसी प्रोविजन के अंदर आपको असेसी माना गया तो भी आप असेसी है। यानी असेसी में अपने अब तक आपको हमने आपने तीन बातें सीखी। पहला, हर पर्सन असेसी नहीं होता पर हर असेसी पर्सन होता है। क्या सीखा हमने? हर पर्सन असेसी नहीं होता बट हर असेसी पर्सन होता है। इसमें एक बात सीखी, बाय डिफॉल्ट एग्जांपल लिया, टीडीएस आपको डिडक्ट ही नहीं किया तो भी आपने प्रोविजन डिफॉल्ट किया, आप असेसी कहलाएंगे। आपने टीडीएस डिडक्ट किया लेकिन पे नहीं किया तो भी डिफॉल्ट किया तो भी आप असेसी कहलाएंगे। अगर आप कोई भी प्रोविजन डिफॉल्ट करते हैं तो भी आप असेसी माने जाते हैं। या फिर income tax के प्रोविजन में अगर बताया गया है कि ये वाली चीज असेसी कहलाती है तो भी हम आपको असेसी मानेंगे। अब पढ़ते हैं इसकी डेफिनेशन। असेसी मींस, कहते हैं असेसी मींस अ पर्सन, एक ऐसा व्यक्ति, ठीक है, बाय हुम, जिसके द्वारा एनी tax और any other sum of money is payable, या तो उसे tax देना पड़ रहा है या कुछ ऐसा पैसा देना पड़ रहा है अंडर दिस एक्ट, यानी income tax के अंदर, उसको हम असेसी बोलते हैं। यानी असेसी कौन है? सिंपल, जो गवर्नमेंट को tax दे रहा है या कोई भी ऐसा पैसा दे रहा है जो एज अ tax ही ट्रीट किया जाता है, तो उसे हम असेसी बोलेंगे। इट इंक्लूड्स, मतलब इसमें ये चीजें शामिल है। तो शामिल में मैंने दो चीजें बता दी आपको, डिफॉल्ट वाला केस बता दिया और प्रोविजन में एज्यूम किया गया है कि ये वाली चीज होने पे असेसी माना जाएगा तो असेसी माना जाएगा। Now the last concept of assessee. Every person, हर एक व्यक्ति in respect of whom any proceeding under this act, यानी जिसपे कोई भी कानूनी कार्रवाई, प्रोसीडिंग मतलब कोई भी लॉ चल रहा है, कोई भी प्रोविजन चल रहा है, कोई भी चीजें फॉलो हो रही है, has been taken for the assessment of, कैसा? जैसे वो अपनी इनकम कैलकुलेट करके बता रहे हैं, the income of any other person in respect of which he is assessable, या फिर आप किसी और की income tax कैलकुलेट करके बता रहे हो लेकिन आप किसी के बिहाफ पे बता रहे हो तो भी आप असेसी माने जाओगे। लॉस सस्टेन्ड बाय हिम और सच अदर पर्सन। एक क्वेश्चन आता है कि अगर लॉस हुआ है तो भी असेसी है? हाँ, जरूरी नहीं है कि प्रॉफिट होगा तभी आप income tax रिटर्न फाइल करेंगे। आप ये पढ़ेंगे रिटर्न ऑफ इनकम के टॉपिक में, लॉस होता है तो भी income tax की रिटर्न फाइल की जाती है, ठीक है। Amount of refund due to him और सच अदर पर्सन, हो सकता है कि आपने रिटर्न फाइल ना की हो लेकिन आपको रिफंड लेना हो तो भी आप असेसी कहलाएँगे। So my dear friend, section 2 clause 7 जरा थोड़ा सा एक बार डेप्थ में पढ़ते हैं और फटाफट इसको कंक्लूड करते हैं। हमने सीखा असेसी। असेसी हर एक वो व्यक्ति है जो गवर्नमेंट को tax देता है, वो असेसी है, या फिर tax की तरह कोई अमाउंट गवर्नमेंट को पे करना पड़ा, मैंने ये नहीं कहा कोई भी अमाउंट, कोई भी अमाउंट एज अ tax पे करना पड़ा वो भी असेसी है। इट इंक्लूड्स, इसमें क्या क्या शामिल है? पहला, जो इंसान अपनी खुद की इनकम कैलकुलेट करके गवर्नमेंट को tax दे रहा है असेसी है। आप किसी के बिहाफ पे दे रहे हैं तो भी आप असेसी है। आपको लॉस हुआ है फिर भी रिटर्न फाइल करनी है तो भी आप असेसी है। अगर आपको रिफंड क्लेम करना है तो भी आप असेसी है। अगर income tax के प्रोविजन में कहीं माना गया है, एज्यूम किया गया है कि आप असेसी है तो भी आप असेसी है। और अगर कहीं डिफॉल्ट हुआ है आपसे, लेट सपोज एग्जांपल लिया, टीडीएस डिडक्ट नहीं किया तो भी आप असेसी है, टीडीएस डिडक्ट किया और गवर्नमेंट को पे नहीं किया तो भी आप असेसी है। तो these are the definition of assessee, ठीक है। तो हमने क्या क्या पढ़ा आज, हमने कॉन्सेप्ट नंबर 2 जो है अपना फिनिश कर दिया, ठीक है। तो आप लोगों से गुजारिश है यहाँ तक एक बार अच्छे से पढ़ ले, रिवाइज कर ले। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट में जाके बताइएगा क्या सीखने के लिए मिला, मुझमें कोई कमी हो तो वो भी बताइएगा, कुछ डाउट हो related to this video comment box में जाके लिखिएगा। अपना ख्याल रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों में शेयर कीजिए, ताकि जो गुड इंटेंशन है, जो अच्छी वाली फील है, जो मैं चाहता हूँ कि वो स्टूडेंट जो सेल्फ स्टडी कर रहे हैं और अच्छी नॉलेज नहीं ले पा रहे, वो उन तक ये वीडियो जाए। तो दोस्त मेरी इसमें हेल्प कीजिए ताकि इस चैनल की रीच बढ़े और आप लोग के सपोर्ट और प्यार से हम एक नई हिस्ट्री क्रिएट कर पाएँ और आने वाले अटेम्प्ट में 100% पास हो पाए। Wish you all the best and God bless you.